Good morning everyone, seventh class. Today is fifth of February और डे है फ्राइडे। हम पढ़ रहे हैं chapter number seventeen. Chapter number seventeen है फॉरेस्ट और लाइफलाइन। तो आज हम करेंगे एक्सरसाइज का question number seven, eight and question number nine. तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन से। क्वेश्चन नंबर सेवन है फिल इन द ब्लैंक. ठीक है, तो फर्स्ट देखिए, the insect, butterflies, honey bees and birds help flowering plants in. ठीक है, जो इंसेक्ट होते हैं, जो बटरफ्लाइज होती है, जो हनी बीज होती है और जो भी बर्ड्स होते हैं, ठीक है, वो ये बोल रहा है कि फ्लावर में, फ्लावरिंग प्लांट्स में जो वो जिसमें फ्लावर लगते हैं, ठीक है, उस प्लांट्स में जो वो कैसे वो हेल्प करते हैं, किसमें हेल्प करते हैं, ठीक है, फ्लावरिंग प्लांट इन डैश, तो किसमें वो हेल्प करते हैं। तो हमने शायद पिछले चैप्टर में भी इसके बारे में पढ़ा था, पॉलिनेशन के बारे में। देखिए पॉलिनेशन क्या होता है, पॉलिनेशन क्या होता है, पॉलिनेशन क्या होता है, जब देखिए हमने जब दो पार्ट पढ़े थे, एक फीमेल पार्ट, एक हमने पढ़ा था आ, मेल पार्ट। ठीक है, मेल पार्ट का जो भी एंथर वाला पार्ट होता है, ठीक है, जो भी मेल पार्ट में जो एंथर वाला पार्ट होता है वो जा करके कहाँ पर मिल जाता है, वो जो वो फीमेल के स्टिग्मा पार्ट से मिलता है, तभी जो वो आगे प्लांट्स तैयार होता है। ठीक है, तो इसी को जो वो पॉलिनेशन बोलते हैं। किसी किसी प्लांट्स में हमने पढ़ा था कि वो जो वो इकट्ठे ही होते हैं, एक साथ होते हैं, लेकिन हमने पढ़ा था कि कभी कभी जो वो इकट्ठे नहीं होते हैं। ठीक है, एक प्लांट से यहाँ पे होता है, एक कहीं दूर जा कर के होता है, तो वहाँ पे जो वो वो मेल मेल का जो वो एंथर वाला पार्ट और फीमेल का जो वो स्टिग्मा वाला पार्ट जो वो आपस में कैसे मिलेंगे, ठीक है, तो वो मिलते हैं इंसेक्ट्स के थ्रू या बटरफ्लाइज या हनीबीज या बर्ड्स, या आप बोल सकते हैं कि एयर के थ्रू भी वो जो है वो एक दूसरे के साथ चिपक जाते हैं, ठीक है, मिल जाते हैं मतलब कि, तो इसी को बोलते हैं पॉलिनेशन। ठीक है, तो आ, क्या होता है इनके फ्लावरिंग प्लांट्स में क्या होता है, पॉलिनेशन होती है। इसका सही आंसर हो जाएगा पॉलिनेशन। सेकंड देखिए, a forest is a purifier of dash and dash. ठीक है, फॉरेस्ट जो वो किस किस को प्योरीफाई करता है, हमने एक तो देखा था कि वाटर को प्योरीफाई करता है, क्यों क्यों कैसे करता है, क्योंकि जब देखिए बारिश होती है तो बारिश का पानी नीचे जमीन पर पड़ता है, ठीक है, सरफेस पर पड़ता है, फिर जो वो क्या होता है कि नीचे वो ग्राउंड वाटर में चला जाता है, छोटे छोटे क्रैक्स के थ्रू जो वो ग्राउंड वाटर के साथ मिल जाता है, मतलब कि जो भी हमारी वो अपर लेयर होती है, ठीक है, सॉइल की, उसमें से एंटर करके जब वो नीचे चला जाता है और ग्राउंड वाटर में चला जाता है। ठीक है, तो वहाँ पे एक ऐसा बोल सकते हैं कि वो जो वो एक प्योरीफायर की तरह काम कर रहा है, प्योरीफाई हो रहा है नीचे वाटर। ठीक है, तो एक तो वाटर, एक तो हमने एयर, एयर तो है ही, क्यों क्यों कैसे, आ, क्योंकि एयर देखिए हम क्या करते हैं, जो फॉरेस्ट हम लोग जैसे एनिमल्स हैं तो क्या करेंगे, वो जो वो ऑक्सीजन को इनहेल करेंगे और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ेंगे। ठीक है, तो एटमॉस्फेयर में कार्बन डाइऑक्साइड हो जाएगी, लेकिन जो भी फॉरेस्ट है, ठीक है, जो भी प्लांट्स हैं या जो भी ट्रीज हैं, जो भी सारे फॉरेस्ट में जितने भी प्लांट्स हैं, ठीक है, तो वो क्या करेंगे, वो जो है वो ऑक्सीजन को जो वो छोड़ेंगे और कार्बन डाइऑक्साइड को इनहेल करेंगे, ठीक है, एब्जॉर्ब करेंगे कार्बन डाइऑक्साइड को। तो इस तरह से एक मतलब कि एक चेन बन रही है, ठीक है। तो वो जो चेन बन रही है इसलिए जो वो इस ऐसा बोला जाता है कि वो जो एक प्योरीफायर की तरह काम कर रहा है, ठीक है, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड हम लोग छोड़ रहे हैं, ठीक है। कार्बन डाइऑक्साइड अगर ज़्यादा हो जाएगी तो वहाँ पे जो वो एयर पॉल्यूशन हो जाएगा, तो उसको भी वो मेंटेन कर रहा है, ठीक है, कौन, फॉरेस्ट। तो प्योरीफायर ऑफ यहाँ पे एक ऑप्शन वाटर लिख सकते हो, एक वाटर, एक जो वो आप एयर लिख सकते हैं, ठीक है, या एयर पहले लिख लो, लिख लो या वाटर बाद में लिख लो, एक ही बात, ठीक है। सी वाला पार्ट देखिए, herbs form the dash layer in the forest. देखिए हर्ब्स हमने क्या बोला था, जैसे छोटी छोटी जो भी फॉरेस्ट के अंदर जो भी छोटी छोटी लीव्स होती है, ठीक है, वो जो वो नीचे गिर जाती है, नीचे जो वो गल सड़ जाती है, तो उसको उसमें से क्या बन जाता है, हर्ब्स बन जाता है, इसको ही हर्ब बोलते हैं, ठीक है। जैसे जंगल में आपने गए हो तो आपने देखा होगा कि छोटी छोटी पत्तियाँ या कुछ भी गिरा होता है नीचे, ठीक है, प्लांट्स का जो भी पार्ट है नीचे गिरा होता है, तो वो जो वो एक सड़ जाता है नीचे जा करके, ठीक है, जो भी लेयर होती है, अपर लेयर होती है, ठीक है, तो अपर लेयर नहीं बोलेंगे उसको, लोएस्ट लेयर बोलेंगे, ठीक है। किसकी लोएस्ट लेयर, फॉरेस्ट की लोएस्ट लेयर, ठीक है। फॉरेस्ट में क्योंकि अपर लेयर ऊपर होती है और फॉरेस्ट का जो वो लास्ट वाली लोएस्ट जो वो नीचे वाली लेयर होगी, जहाँ से जहाँ जो भी रूट्स होंगी, ठीक है, तो उसको जो वो लोएस्ट लेयर बोला जाएगा। तो वो जो वो लोएस्ट लेयर में ही होता है सारा प्रोसेस, ठीक है। तो यहाँ पे हर्ब्स फॉर्म the lowest हो जाएगा, ठीक है, lowest layer in the forest, वो सबसे लोएस्ट लेयर होती है फॉरेस्ट की। और नेक्स्ट देखिए द डिकेइंग लीव्स, ठीक है, ये वही बात कर रहा है जो हमने अभी बात की, decaying leaves and animal dropping in the forest enrich the dash, ठीक है। तो ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। तो देखिए क्या होता है कि जो भी लीव्स होती है, ठीक है, या एनिमल्स होते हैं, वो नीचे सरफेस पर पड़ जाते हैं, ठीक है। जो भी फॉरेस्ट की जो भी जो भी लोएस्ट लेयर है, जो भी है अभी हमने बात की, ठीक है, उस पर जो है वो गिर जाते हैं, वहाँ पे जो वो सड़ जाते हैं, गल सड़ जाते हैं, तो वहाँ पे क्या हो जाता है कि वो जो डिकम्पोजर होते हैं वो क्या करते हैं, उसको जो वो ह्यूमस में कन्वर्ट कर देते हैं, और ह्यूमस ही जो वो क्या बन जाता है उनके लिए न्यूट्रिएंट्स का काम करता है, ठीक है। तो एनरिच करती है मतलब कि न्यूट्रिएंट्स देती है, किसको देती है, सॉइल को, तो इसका यहाँ पे आंसर हो जाएगा सॉइल, ठीक है। तो जैसा कि आप आंसर भी यहाँ पे देख सकते हैं, ये जो लास्ट ऑप्शन है, लास्ट डी था इसका, D, the decaying leaves and animal dropping in the forest enrich the soil, ठीक है। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट की ओर। क्वेश्चन नंबर एट है, why should we worry about the condition and issue related to forest far from us, ठीक है। ये बोल रहा है कि आपको जो वो क्यों जो वो मतलब कि चिंता करनी चाहिए, क्यों जो वो आपको चिंतित होना चाहिए, ठीक है, कि आपके जो भी जहाँ पर आप रह रहे हो उससे जो वो बहुत दूर जो वो फॉरेस्ट है, ठीक है, वेरी फार फ्रॉम अस, ठीक है, हमारे से जो वो जैसे मान लो आप लोग कहीं पे रह रहे हो और आपका जो भी फॉरेस्ट है आपके घर के आसपास नहीं है, आपके घर से बहुत दूर है, जैसे कि मान लो या फोर्टी या फिफ्टी किलोमीटर्स दूर जो वो फॉरेस्ट है, तो आपको क्यों चिंता करने की ज़रूरत है, ठीक है, क्यों चिंता करने की ज़रूरत है, ये जो वो क्वेश्चन पूछा है, काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। तो क्यों हमें जो वो फॉरेस्ट जो वो आपके नज़दीक ही चाहिए, फॉरेस्ट की ज़रूरत हमें क्यों है, ठीक है। तो फॉरेस्ट के जो भी बेनिफिट्स हैं, जो भी उसके फ़ायदे हैं, वो यहाँ पे लिखेंगे कि ये हमें, हमें जो वो नहीं मिलेंगे। जैसे कि एक हमने पढ़ा था कि जैसे फॉरेस्ट जो वो फ्लड को रोकने के लिए हमारी हेल्प करते हैं, तो वहाँ पे आपको चिंता करनी चाहिए क्योंकि फॉरेस्ट जो वो आपके घर के आसपास नहीं है, ठीक है, तो फ्लड का जो वो खतरा रहेगा, ठीक है। और जो वो हमने देखा अभी कि फॉरेस्ट क्या करता है कि एयर को जो वो प्योरीफाई करता है, वाटर को प्योरीफाई करता है, तो वो चीज़ें जो वो नहीं हो पाएगी, इसलिए जो वो हमें चिंता करने की ज़रूरत है। जैसे कि यहाँ पे कई सारे पॉइंट लिखे हैं, इनको आप अच्छे से लिखेंगे। There are various reason for we should be vigilant about matters related to forest. तो फर्स्ट है यहाँ पे decrease in forest areas would lead to an increase in carbon dioxide in air, this will lead to an increase of earth temperature, ठीक है। तो जो uh, अगर हमारे पास जो वो फॉरेस्ट नहीं होगा, ठीक है, या कम होगा या ठीक है, या नहीं होगा हमारे पास, तो क्या होगा कि कार्बन डाइऑक्साइड की जो भी अमाउंट है, मात्रा है, वो बढ़ जाएगा, ठीक है। कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ जाएगी तो इसका मतलब है कि टेम्परेचर भी बढ़ने वाला है अर्थ का, ठीक है। तो इसलिए हमें चिंता करने की ज़रूरत है। सेकंड ऑप्शन देखिए, सेकंड पॉइंट देखिए, सॉइल इरोजन, ठीक है। एक हमने देखा था कि सॉइल इरोजन को भी रोकता है, तो सॉइल इरोजन भी वहाँ पे होगा। Soil erosion would occur if there is there are no forest, अगर फॉरेस्ट नहीं होगा तो सॉइल इरोजन वहाँ पे होगा। थर्ड देखिए, flood would be more frequent in absence of forest, तो फ्लड के बारे में हमने बात कर लिया, फ्लड भी वहाँ पे आएगा। फॉरेस्ट प्रोवाइड, अच्छा फ्लड आएगा तो मतलब कि बारिश होगी तभी आएगा, ऐसा नहीं है कि बारिश नहीं हो रही है और फ्लड आ गया, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। अगर वहाँ पे चांसेस है फ्लड आने के तभी आएगा, ऐसा नहीं है कि अगर फॉरेस्ट नहीं है तो वहाँ पे फ्लड आएगा ही आएगा, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। <clears throat> Next लिखा है forest provide shelter and food to animals, ठीक है। फॉरेस्ट जो वो एक हैबिटेट होता है किसके लिए, जो भी फॉरेस्ट के अंदर जो भी एनिमल्स रह रहे हैं तो वो उन उनके पास नहीं होगा, ठीक है। शेल्टर एंड फूड, फूड होता है एनिमल्स के लिए, ठीक है, फॉरेस्ट। तो when forest are adversely affected the habitat of wild animals are also adversely affected, तो जो भी वाइल्ड एनिमल है वो भी इससे अफेक्टेड होंगे। तो therefore we need to conserve our forest, तो इसलिए हमें जो वो फॉरेस्ट को कंजर्व करने की जरूरत है, ठीक है। तो आप भी कोशिश करिए फॉरेस्ट को जो वो काटना नहीं चाहिए, ठीक है, और आ, हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट्स को आपने ग्रो करना है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए last question, question number nine, आज का लास्ट क्वेश्चन, ठीक है। आ, हमारे जो है वो टेन, इलेवन, ट्वेल्व या थर्टीन क्वेश्चन होंगे, तो इसको हम कल कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन है, explain why there is a need of varieties of animals and plants in forest.
तो ए बोल रहा है कि एक्सप्लेन करिए कि हमें जो वो नीड ऑफ किसकी नीड है, नीड मतलब कि ज़रूरत है। तो variety of animals and plants in forest, ठीक है। मतलब कि ये पूछना चाह रहा है कि एक फॉरेस्ट के अंदर जो भी एनिमल्स है और प्लांट्स है उनका होना जो है वो क्यों ज़रूरी है, ठीक है। अब बहुत सारी जो वो वेराइटी ऑफ एनिमल्स होने चाहिए और प्लांट्स की भी कई सारी वेराइटीज़ होना ज़रूरी है। तो मतलब ये पूछ रहा है कि एक प्रकार से फॉरेस्ट जो है वो एनिमल्स पर कैसे डिपेंडेंट है और जो भी एनिमल्स हैं वो फॉरेस्ट पर या फॉरेस्ट जो वो एनिमल पर कैसे डिपेंडेंट है, उसकी डिपेंडेंस को हमने यहाँ पे शो करना है। तो एक्सप्लेन करना है क्यों जो वो ज़रूरत है वेराइटीज़ ऑफ एनिमल्स की। तो एक तो आपने देखा है कि आपने को आपने पढ़ा है कि जो एनिमल्स होते हैं, ठीक है, जो एनिमल्स होते हैं वो कहाँ से जो वो अपना भोजन लेंगे, ठीक है, जो भी जंगली जानवर होते हैं, ठीक है, वो कैसे जो वो सर्वाइव कर पाएँगे ताकि वहाँ पे जंगल होगा, जंगल के अंदर जो प्लांट्स होंगे प्लांट्स को खाएँगे वो, ठीक है, जो भी हर्बीवर्स होते हैं जो कि प्लांट्स को खाएँगे तो उनके लिए तो प्लांट्स ही जो वो सर्वाइव करने का एक तरीका है, ठीक है। तो मतलब कि वो अगर प्लांट्स नहीं होंगे तो वो सर्वाइव नहीं कर पाएँगे और जो भी हर्बीवर्स होते हैं उनको जो वो अदर्स एनिमल्स की ज़रूरत पड़ेगी और उन एनिमल्स को जो वो किसकी ज़रूरत पड़ेगी, प्लांट्स की ज़रूरत पड़ेगी। मतलब हम कह सकते हैं कि एनिमल्स जो वो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली जो वो प्लांट्स पर ही डिपेंड है, ठीक है। तो जैसे कि अगर हम ऐसे बताएँ कि एनिमल्स कैसे जो वो प्लांट्स को जो वो प्लांट्स के न्यूट्रिएंट्स में जो वो हेल्प करते हैं, तो कैसे, जैसे एनिमल्स जो वो किसी एनिमल्स की जो वो डेथ हो गई और वो गिर गया नीचे, ठीक है, सॉइल के अंदर जो वो मिल गया तो गल सड़ गया, वहाँ पे जो वो डिकम्पोजर जो होंगे नीचे वो जो वो इसको ह्यूमस में कन्वर्ट कर देंगे और ह्यूमस ही जो वो न्यूट्रिएंट्स का काम करेगा। अगले जो भी आने वाले ट्रीज होंगे या आने वाले जो भी प्लांट्स होंगे उगने वाले, ठीक है, जो भी ग्रो हो रहा होगा उसके लिए न्यूट्रिएंट्स बन जाएगा, ठीक है। इस प्रकार वो भी तो एक दूसरे पर डिपेंडेंट है। तो इसलिए कई सारी वेराइटीज़, कई सारी वेराइटीज़ इसलिए बोला है क्योंकि देखिए कई सारे एनिमल्स होते हैं फॉरेस्ट के अंदर, तो ऐसा तो नहीं है कि हर एक एनिमल जो वो एक ही प्लांट्स को खाना जो वो पसंद करेगा, ठीक है। हर एक एनिमल्स की अपनी अपनी चॉइस होती है, वो चाहे तो इसको खाएगा या तो नहीं पसंद करता है तो किसी और प्लांट्स को खाना पसंद करेगा। जैसे कि हम लोग भी होते हैं तो हम लोग भी कई सारे अलग अलग जो आप ऐसा तो नहीं करते हैं कि रोज़ ही एक ही सब्जी खाते हैं या एक ही दाल खाते हैं, ठीक है, ऐसा नहीं है। हम लोग डेली जो वो एक ऐसा करते हैं कि आज ऐसी दाल बनाई, कल जो वो कुछ अलग हो या परसों कुछ अलग हो, ठीक है, एक दो दिन चल पड़ता है, लेकिन रोज़ रोज़ जो वो हम लोग पसंद नहीं करेंगे, ठीक है। वैसे ही एनिमल्स होते हैं तो रोज़ रोज़ वो भी पसंद नहीं करेंगे, इसलिए कई सारी वेराइटीज़ का होना ज़रूरी है प्लांट्स के अंदर हो चाहे वो एनिमल्स हो, ठीक है। और तो जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है, greater varieties of plants and animals in the forest help to it generate and grow, ठीक है। A greater variety varieties of plants means more food and habitat for the herbivores, ठीक है। वही लिखा है कि जो भी ग्रेटर वेराइटीज होती है प्लांट्स की, मीन्स की वो जो वो फूड का काम करेगी और हैबिटेट का काम करेगी हर्बीवर्स के लिए। हर्बीवर्स वो होते हैं जो कि प्लांट्स को ही खाएँगे, ओनली प्लांट्स।
In an increase in herbivores means more food of carnivores ठीक है। अब ये बोल रहा है कि अगर हार्बीवर्स ज़्यादा होंगे तो वो जो वो फ़ूड का किसका काम करेंगे? कार्निवर्स के फ़ूड का काम करेंगे, ठीक है। कार्निवर्स क्या होते हैं? कार्निवर्स वो होते हैं जो हार्बीवर्स को खा जाते हैं, मतलब कि जो भी दूसरे एनिमल्स को खा जाएँगे, मतलब कि जो मांस खाते हैं, मांसाहारी होते हैं। <clears throat> Next दिखा है decomposer help to maintain the maintain the supply of nutrients ठीक है। जो डिकम्पोजर होते हैं वो जो वो किसकी सप्लाई करते हैं? न्यूट्रिएंट्स की सप्लाई करते हैं to the soil and to the growing plant. This wide varieties makes forest a dynamic living entity ठीक है। तो इसलिए जो वो uh, कई सारी वैरायटीज़ का होना जो वो ज़रूरी है। एनिमल्स जो वो फॉरेस्ट पर डिपेंड है या फॉरेस्ट हम लोग बोल सकते हैं जो एनिमल्स पर डिपेंड है। तो ये था आज, आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन। तो आज के लिए इतना काफ़ी है। Thank you and have a nice day. God bless you all.